जै शेकिष्णा तो बच्चों आज हम लोग फ्लूड डानमिक्स पढ़ने जा रहे हैं फ्लूड डानमिक्स में हम लोग उस फ्लूड को पढ़ते हैं जो कंटेनर के रिस्पेक्ट में मूव करता है कंटेनर के रिस्पेक्ट में जो फ्लूड करता है तो उसे हुम लोग फ्लूड डानमिक्स करते ह appel कुछ इसके स्टंडर्र इग्जांपट है सबसे स्टंडर जो एक्जांपल यो पाईप के अंदर पानी बेता हOOM जा रहा है वह एक्जांपल हो गया वह नदी के इंदर पानी बहता हुआ जा रहा है या नाला कोई बहता हुआ जा रहा है या इंजेक्शन लगा रहा है या पिछकारी गोली में पिछकारी खेलते हैं तो वो सब स्टांडर्ड एक्जाम्पल है इसमें जो लिक्विड होता है या जो फ्लूड होता है वो कंटेनर के रिस्पेक्ट में मू कि अघिए अटार्व करता है एक हम अब्सक्राइव करता हूं एक बार में फिर से बता हूं एक तो एजम्षन यह था कि जो फ्लूड़ होता है वह रोटेशनल होता है रोटेशन नहीं करता है rotation नहीं होता उसका इंदर और एक हमने ये बताया था कि fluid जो हुआ वो streamlined हुता है बताया होगा तो streamlined flow और irrotational flow जो होता है उसको हमa juga fluid dynamics के इंदर study करते है अब इसमें क्या है कि जो ये fluid dynamics है इसके इंदर जो streamlined flow है वो streamlined flow होता क्या है ये एक बार में मैं आपको समझानी जा रहा हूं तो streamline flow जो है मैं आपको इस तुम लाइन सब से पहले बात तो बता life कि यह streamlines जो है वो line नहीं होती है curves होते है line जैसे word है जैसे electric field line बोला जाता है तो वो line नहीं होती है वो curves होते है तो streamlines पहली बात तो space के अंदर space के अंदर streamlines होते है वो space के अंदर के ऐसे imaginary curves है ऐसे imaginary curves है जिनके किसी भी point पर डाला गया tangent जो होता है वो उस जगह पर velocity के direction को बताता है जैसे माल लीजे कि यह streamline को इस type की है तो अगर इस तरह के streamlined है तो इसका मतलब भी है कि यह space के अंदर का एक ऐसा imaginary curve है जिसके किसी भी point पर अगर हम tangent draw करें जैसे माल लो यहाँ tangent draw करते है यहाँ draw करते है यहाँ draw करते है तो किसी भी point पर डाला गया tangent उस जगह पर velocity के direction को दिखाता है value को नहीं दिखाता है सिर्फ देशा को बताता है कि space के अंदर ऐसे imaginary curves है जिनके किसी भी point पर डाला गया tangent उस जगह पर flow की पार्टिकल से उनकी velocity को के direction को बताता है तो मैं आपर लिख दे रहाँ, these are imaginary curves these are imaginary curves in space these are imaginary curves in space such that the tangent these are imaginary curves in the space in space such that the tangent drawn at a point gives the these are imaginary curves in space such that the tangent drawn at a point gives the direction of flow this space in the same imaginary curves that the tangent of flow is shown in the same way that the direction of flow this streamlines now the streamlines in streamlines these are some properties so I will tell you properties properties अप्रोपर्टी तुम बताओ जरा सूच के है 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 हां क्या है है तो यह आपका स्टीम लाइन फ्लो जो है तो यह तो स्टेडी फ्लो की प्रपरटी स्टेडी फ्लो यह स्टीम लाइन फ्लो की प्रपरटी होती है तो इसमें हम स्टीम लाइन की प्रपरटी पूछ रहे हैं स्टीम लाइन फ्लो की प्रपरटी नहीं पूछ रहे हैं स्टीम लाइन फ्लो की प्रपरटी नहीं पूछ रहे हैं अब इसमें क्या है इसकी एक प्रपरटी यह बड़ी सि सकते हैं नहीं करवाइंगी कि इसलिए इंटा-इसेट कर पाएंगी फिन फेल वेलुक्त फिर दो डिर्टार इंटार पर इंटर्ट जएगा ऐसा नहीं हो सकता है कि मैं एक साथ गाल सकती है। एक इन देशन पर ल ár... एक साथ को पर पिज सकथे अधरी ृक को टू स्ट्यम लाइंस कर नेबर इंटेlex नहीं हो गाथे कि एक जगह पर डौस्ति नाहीं, duda प्रमृट्टि हैं। दूसरी इक प्रमृट्टि होती है, कि यह जतना पास पास होती है, उस जगह पे flow velocity उतनी जादा होती है जितना दूर दूर होती है उस जगह पे flow velocity उतनी कम होती है तो जैसे suppose करें कि कुछ इस तरह से है मतलब मैं पहले तो situation बता दे रहा हूँ suppose करें कोई flow ऐसे दिया है इस तरह से कोई flow दिया हूँ है और यहां से ऐसे liquid flow करता हूँ जा रहा है तो यहां पर एक point मालू मैंने A उठा लिया यहां पर B उठा लिया और यहां पर C उठा लिया ठीक है ठीक है तो अब क्या यह streamlines मैंने बना रखी तो अब इसमें क्या होता है कि जितना streamlines past past होंगी flow की velocity उतनी अधिक होगी तो जिसे यहां पर आप देखें तो यह बहुत ही past past streamlines है तो यहां पर flow velocity अधिक होगी यहां पर velocity बहुत कम होगी क्योंकि streamlines बहुत दूर दूर होगी तो जितना ज़्यादा इनके बीच का relative separation होगा जो distance होगी relative separation जितना ज़्यादा होगा जो flow velocity होगी इतनी कम होगी तो इस बात को मैं लिख दे रहा हूँ higher is the higher is the relative separation higher is the relative separation between streamlines higher is the relative separation higher is the relative separation between streamlines lower is the lower is the velocity of particles ठीक है एक बड़ा confusion रहता है बच्चों के दिमाग में बच्चे अपनी तरफ से ही मान लेते हैं कि streamlines जो होती है वो particle के path को दिखाती है जो particle है वास्तों में कैसे चल रहा है वो बताती है जब कि सच्ची बात यह नहीं है streamlines particle के path को नहीं बताती है streamlines जो होती है वो उस जगह पे velocity का direction बताती है particle का path नहीं बताती है particle का path बताने वाली जो line होती है वो आगे engineering में पढ़ोगे तुम लोगो street lines कहते है उनको streamlines कहते है actual में particle ऐसे नहीं जा रहा होगा particle तो यहां से जागे हो सकता है यहां से कटके फिर यहां से आ जाए फिर पता नहीं कैसे चलना होगा जो particles है उनके motion को नहीं बताती streamlines जो होती है वो सिर्फ velocity उस जगह पे velocity का direction बताती है अगले मोके पर जो particle अभी यहां पे दा वो अगले मोके पर हो सकता है यहां पर आजा और यहां पर कोई दूसरा particle आ जाए वो ऐसे जा रहा हो तो यह particle के direction को नहीं बताती particle के path को नहीं बताती particle के path को बताने वाली line है streak lines होती है वो मतलब आगे की बात होगे तो यह यहां पर मैं लिख दे रहा हूँ they do not represent they do not represent the path of particle they do not represent the path of particle particle के path को नहीं दिखाती है they do not represent the path of particle मतलब एक तो यह कभी एक दूसरे को काट नहीं सकती क्योंकि एक जगह पे एक सधिक velocity नहीं हो सकती दूसरा इनके बीच की दूरी जितनी ज़्यादा होगी ठीक है उनके particle की velocity उतनी कम होगी और तीसरा यह particle के path को नहीं दिखाती है तो uniform flow जो होता है यह क्या होता है इसको मैं समझाने जा रहा हूँ uniform flow ऐसा flow होता है जिसके अंदर जो velocity होती है ना time और position के साथ vary नहीं करती है जैसे कोई माल वीजिए एक cylindrical pipe है cross sectional area इसका constant है इसके अंदर पानी बह रहा है तो इसके अंदर पानी बह रहा है तो यह पानी जो होगा उसका कोई भी particle अगर ले लेंगे तो उस particle ऐसे सीधे जा रहा है particle तो उसकी जो velocity होगी ना time के साथ बदलेगी ना position के साथ मतलब उसकी velocity constant रहेगी तो अगर इस तरह का flow है तो उसे हम लोग uniform कहते हैं uniform का मतलब सब बराबर सब एक जैसा तो अगर flow uniform है इसका मतलब जो particles की flow की जो velocity है ना time के साथ बदलती है ना position के साथ बदलती है तो यह मैं यहाँ पर लिख दे रहाँ in uniform flow in uniform flow the velocity of flow does not change velocity of flow does not change with position or time जो अगला आता है जिसे हम लोग स्टेडी फ्लो स्टेडी फ्लो या स्ट्रीम लाइन प्रो के साथ नहीं बदलती है स्टेडी फ्लो या स्ट्रीम लाइन फ्लो क्या होता है यह मैं आपको समझाने जा रहा हूं इसको समझेए का ध्यान से सब्सक्रिये कोई पाइप है जनुए नहीं कि रेंडम आपका सिलेंडरिकल शेप का ही हो कोई पाइप ऐसे भी हो सकता है किसी भी शेप साइज का पाइप हो सकता है साइट समति पाइप का मतलब होता है जैसे जिसमे से लिक्विड फ्लो करें हमारे जो बाडी के इंदर रेल्स और अर्थी जे वो फाइप हुझ गया तो पाइप है यह सपोस कर लेते हैं और इसके इंदर लिक्विड फ्लो कर रहा ह speaking अन्द में भी आताыт यहां पर एक point बने B उठा लिया, यहां पर एक point बने माल लिया, C ले लिया, ठीक है, सबस्त करिए कि A पर जो particle आ रहा है, A पर हमने देखा हमारे पास कोई ऐसा instrument है, जिससे हम A पर जो particle पहुत रहा है, उसकी velocity नाप सकते हैं, तो A पर हमने velocity जो है 10 unit निकाली, 10 semi per second, माल लिया B पर जो particle था, उसकी velocity थी 25 semi per second, और C पर जो particle था, इसकी velocity माल लिया, 15 semi per second थी, हमने कहा किया, T बरापर 0 पर देखा कि यहां जो particle आ रहा था, उसकी velocity 10 थी, यहां वाले की 25 थी, यहां पर जो particle था, उसकी 15 है, फिर हमने कहा किया, 10 minute बाद आके पिर से measure किया, 10 minute बाद आके दे तेखंगा ही तीप ग़टीफाइव इसकी फियंज की फिप्टीजिम थी फिर हम दो जिन बाद माद लोड के आए दो जिन बाद मे लोड क्याय। फिर इसे यहां पे देखा तो पार्टिकल की विलॉसिट्टी 10 के 10 निकली, यहांबे जो particुल पहुंचर उनकी परच्छी सर्थ, मैंने समय के साथ नहीं बदलना चाहिए, टाइम के साथ, अलग-अलग flow के अलग-अलग points की velocity समय के साथ नहीं बदली, यह जो particle जयए इसकी velocity 10 है न, इस जड़ब हे, वो आगे जाकर उसकी velocity कुछ और हो सकती उससे मतलब नहीं है, उस particular flow के अलग अलग points पर जो velocity होती ही, वो time के साथ नहीं बदलती है, position के साथ बदल सकती है, position का मतलब यहां पर है, अलग है, यहां पर है, यहां अलग है, यहां अलग है, तो position के साथ यहां, uniform में क्या था, ना time के साथ बदलेगी ना position के साथ, एकदम इसको मैं बोल देता हूँ, in this type of flow, velocity, in this type of flow, velocity of particles, does not, no, velocity of particles बोलना सही नहीं है, velocity of this type of flow, velocity of different points of the flow, velocity of different points of the flow, does not change with time, this type of flow, velocity of different points of the flow, does not change with time, time के साथ, अलग अलग points की जो velocity होती है, वो समय के साथ नहीं बदलती है, position के साथ बदल सकती है, यहां आपर अलग होगी, यहां अलग होगी, यहां अलग होगी, यहां के साथ नहीं बदल रहे है, इस तरह का जो flow होता है, उस flow को हम लोग streamline flow के नाम से जाते हैं, equation of continuity जो है, यह एक basic equation है, fundamental equation है, flow dynamics का, equation of continuity ऐसे समझी ही, सपोस करीए, यह कोई एक pipe है, किसी भी random shape का pipe हो सकता है, ऐसे मान लिए कोई pipe है, जहां से liquid inter कर रहा है, उस जगह का area A1 मान लिया मैंने, और उस जगह पे जो liquid inter कर रहा था, उसकी velocity मैंने V1 मान लिया, ठेक है, जहां से निकल रहा है liquid, उसका area मैंने A2 माल लिया, और जो velocity है, उसकी मैंने V2 माल लिया, ठेक है, अब equation of continuity क्या है, मैं आपको समझाने जा रहा हूं, इसमें जैसे माल लेते हैं, कि यहां से DT time में कितना mass inter कर रहा है, यह मैं निकालने जा रहा हूं, तो DT time में हम देखेंगे तो यह liquid distance travel करेगा, वो distance V1 into DT के बराबर travel करेगा, V1 DT के बराबर distance travel करेगा, और एक छोटा सा यह cylinder type का बन जाएगा, और इस cylinder का volume कितना होगा? A1 V1 DT, यह इसका बली मुझा जाएगा, तो अब यह जो liquid है, इसका जो mass आएगा, गर मैं उस मास को DM1 बोल दू, तो DM1 जाएगा, रो इंटू A1 V1 DT, DM1 ही आजाएगा, रो इंटू A1 V1 DT, यह DM1 की वेल जाएगा, यहां से जो mass inter कर रहा हो इतना होगा, जो निकल रहा हो अगर मैं उसको DM2 बोलू, तो DM2 किसके पराव जाएगा, रो A2 V2 DT, ठीक है, तो जितना mass per second यहां, जड़ा सा small time interval में जो inter कर रहा है, वो रो A1 V1 DT है, DT time में, और यहां से जो निकल रहा है, इसके परावर है, अब थोड़ा ध्याद से देखे, यह मैं कर सकता हूँ कि ज सोच भी सकते हैं कि अगर माल लो कि जैसे यहां से जादा इंटर कर रहा है, यहां से कम निकल रहा है, तो अगर एज़ा होगा, तो थोड़ी दर में पाइप फट जाएगी, यहां से जादा निकल रहा है, तो थोड़ी दर में यहां से जादा निकल रहा है, तो थोड़ी द सब्सक्राइब है कि स्टीम लाइट प्लो में जितना इंटर करना है उतना ही निकल रहा होगा तो यह दोनों बराबर हो जाएंगे dm1 dm1 जो है इसके बराबर हो जाएगा dm1 is equal to dm2 आजाएगा dm1 के मेली होगे रो a1 v1 dt और dm2 हो जाएगा रो a2 v2 dt dt से dt चला जाएगा रो से रो चला जाएगा तो a1 v1 is equal to a2 v2 हो जाएगा यह a1 v1 is equal to a2 v2 हो जाएगा तो area और velocity का जो product है वो यह आजाएगा इसी को हम लोग equation of continuity कहते है equation of continuity जो है वो यह है कि area और velocity जो है इसका product constant होता है ठीक है इसी बात को बोलने का एक और तरीका है वो मैं आपको सिखा देता हूँ इसी बात को हम ऐसे भी सोच सकते हैं सब्सक्राइए कि एक तो यह हो गया कि area और velocity का product constant रहता है इसे पीवी बराबर constant होता है अब इसमें जो डीटी टाइम में लिक्विट इंटर कर रहा था इसको देखेगा समझेगा और इसका फ्लू बोलने का तरीका है डीटी टाइम में जो लिक्विट इंटर कर रहा था उसका वॉल्यूम कितना निकाला था हम लोगों अने एवन वीवन डीटी और माल लेते हैं उस वॉल्यूम को में डीवी बोल देता हूं क्योंकि भी ले चुका है विलास्टी से ले चुके हैं तो डीटी टाइम में जो सब्सक्राइब तो हम ऐसा के सकते कि डीएल अपॉन डीटी जो है यानि वॉल्यूम फ्रूरेट कॉंस्टेंट होता है तो डीएल अपॉन डीटी इस एक स्टेट्मेंट तो यह हो गया जनरल स्टेट्मेंट यह है इसी इक्वेशन ऑप कॉंटिटी को बोलने का एक और तरी जो किताबों में लिखा रहे आपको यहीं लिखा रहेगा एवन वीवन इस एक्वेशन अपॉन डीटी तू लेकिन दूसरा तरीका यह कि वॉल्यूम फ्रूरेट इस एक स्टेंट ठीक है तो मैं यहां पर लिख दे रहा हूं वाल्यूम फ्रूरेट is a constant volume flow rate जो होता है वो constant होता है तो यह दो तरह से equation of continuity का हम बोलते है area और velocity का प्रूरेट constant हो गया एक तरीका यह हो गया बोलने का और दूसरा यह कि volume flow rate जो है वो constant होता है तो इस तरह से हम लोग equation of continuity को समझ सकते है real life में equation of continuity बहुत सारी जगहों पर आप देख सकते हैं बहुत सारी जगहों पर example आप देख सकते है equation of continuity के जैसे कुछ मैं आपको general example बताता हूँ एक example सबके दिमाग में होगा जैसे कई बार घर में हम लोग क्या करते है कि पेड़ पोदो किसी चाही करते है तो पेड़ पोदो किसी चाही करने के लिए जो पाइप होती इसको हलका सा दबा देते हैं तो पानी बहुत तेज निकलता है तो हलका सा दबा देने का मतलब क्या हुआ होगा अलका से दबा देने का मतलब यह वह वहागी एरिया कम कर दिया तो velocity बढ़ागी a,b is equal to instant और वी इसके example है और इसके example आप जीसे पिछकारी हम psychikारी में इसे प्रेइस करते हैं उसको तो देरे देरे प्रेइस करते हैं पानी बहुत तेज भागता है उसका कारण भी क्या होता है कि पिछकारी में जिस चीजE को फ्रे到底 होता है तो उसका एरिया होता लेकिन जो पानी होता है जो जहां से निकलता है उसका जड़ होता है उसका बहुत कम होता है तो दूर तक चला जाता है या जैसे कई बार आप ऐसे देख सकते हो जैसे आप किसी भी नदी को ध्यान से देखो और थोड़ी दूर तक देखो तो नदी जहां पे सक्री होती है वह लोगोंने यह चीज आप जैसे बिसी नदी पे पुल बनता है अब पुल बनता है औरोल सोते हैं अब जैसे नदी थी एक नदी ती उससे बहुत प्लश पढ़ गया तो जिस ती हैं पे प्लॉर पोड़ पॉल गया तो ध्यान से तो पिलर के नीचे पानी तेज बहता हुआ फाउंटेंट फवारा फवारा जब उपर कि तरफ जाता है तो फैलता जाता है उसका लॉजिक उसको लॉजिक वी यह ओपर जाएगा वेलॉस्ति कहुं होगी एरिया बढ़ता चला जाएगा ठीक है जैसे कहीं भी दो नदियां मिलती है जैसे इलहाबाद के इंदर एक संगम है तो संगम में का गंगा और यमुना के मिलती में देखा हुआ है उसको practically देखा है गंगा यमुना के मिलती है और जहां के मिलती है जब एकठा हो जाती है तो फ्लोव व्लास्टी बढ़ जाती है अब्यसली सी बाद है। या जैसे ऐसा बताते हैं, मतलब इसमें थोड़ा और बारिग बाते हैं कुछ चीजे हैं जो आप समझ सकते हों जो गहरी नदिया कोदिया होती है उनका फ्लो धीरे ह knee कुलता है तो कहने का मतलब यह है कि area और velocity का जो product है वो constant रहेगा और area अगर बढ़ाओगे तो velocity के value कम हो जाती है इसमें कहा है तीन pipes है एक यह वाला pipe है इसका cross-sectional area जो है यह है 10 cm2 यह वाला जो pipe है इसका cross-sectional area जो है यह है 20 cm2 है और इस pipe का cross-sectional area है 15 cm2 इसका 10 है इसका 20 है इसका 15 है और यहां से जो liquid enter कर रहा है इसकी velocity है 5 cm2 पर सेकंड यहां से जो liquid enter कर रहा है इसकी velocity है 10 cm2 पर सेकंड यहां से इंटर कर रहा है 10 cm2 पर सेकंड से यहां से इंटर कर रहा है 5 cm2 पर से और यहां से जो liquid है निकल रहा होगा ठीक है तो question है find the velocity of liquid find the velocity of liquid coming out velocity of liquid coming out round third pi तीस्रा वाला जो pipe है यहां से देखो liquid enter कर रहा है 5 से यहां से 10 से और जो तीस्रा वाला pipe है उससे जो liquid बाहर निकल रहा है उसकी velocity बताओ तो एक लाइन दा सवाल है इसमें तो कोई ज्यादा ज्यादा कुछ करना नहीं है तो मैं इसको solve करता हूं देखें इसमें क्या होगा कि इसका a1 v1 plus a2 v2 बराबर a3 v3 हो जाएगा जेतना वाल्यूम यहां से आ रहा है और यहां से आ रहा है उसका जोड़ यहां से जाएगा तो इसका a1 v1 कितना होगा 5 x 10 इसका a2 v2 हो जाएगा 10 x 20 और यह बराबर जाएगा 15 x V जो वाल्यूम यहां से इंटर कर रहा है वाल्यूम यहां से निकल रहा होगा अभी हम इसको solve करेंगे तो यह 200 प्लस 100 तो फिफ्टी तो फिफ्टी वाई 15 तो भी हो जाएगा 255 15 और य सब्सक्राइब करने के लिए किसी समयों को एक दीवार है उसमें नल लगा हुआ है नल का से जो लिक्विड निकल रहा है उसकी वेलासिटी जो ने यू दे रखी है नल खुला है और नल से जो लिक्विड निकल रहा है उसकी वेलासिटी यू के बराबर है तो इसके इंदर question जो आ रहा है वो यह है we find the cross-sectional find the cross-sectional area of the stream when liquid has fallen by when the liquid has fallen by the distance find the cross-sectional area of the stream यह जो stream है जो धार है पानी की वो नीचे की तरफ गिरेगी तो जब यह liquid जो है h distance fall कर चुका है तो उस समय उसका cross-sectional area आपको बताना है देखिए इसका solution निकालते हैं लोग इसके इंदर जो पानी की धार गिरेगी तो velocity तो उसकी बढ़ती ही जाएगी तो धार पतली होती जाएगी ठीक है अब इसमें जैसे माल लेते हैं कि h height तक यह धार गिर चुकी है और h height तक अगर धार गिर चुकी है तो उस समय इसका जो cross-sectional area है वो मैं a dash माल ले रहा हूँ बहुत सीधी सी बात है पानी की धार जो है वो free fall कर रही है free fall कर रही है तो मैं इसके लिए v square is equal u square plus 2gh लगा सकता हूँ नीचे की तरफ तो यहाँ पर जो इसकी velocity होगी flow velocity यहाँ पर जो आएगी आटी बीटू शुरू में area small ए था velocity यू थी बाद में area a dash माना है मैंने और velocity है under root of u square plus 2gh यह velocity है तो a dash की value आजाएगी a u upon under root of u square plus 2gh तो a dash जो आएगा वो a u upon under root of u square plus 2gh इसके बराबरा चाहेगा ठीक है तो यह note कर लीजे आप लो बर्नोलीस थेरम जो है यह basically कुछ कुछ केताबों में लिखा रहता है कि यह energy conservation का ला है तो ऐसा मानना उचित नहीं है बर्नोलीस थेरम basically liquid की work energy theorem है liquid जो होता है उसके लिए जब हम work energy theorem लगाते हैं तो हमें जो मिलता है वो बर्नोलीस थेरम होता है बर्नोलीस थेरम क्या है यह मैं आपको समझा देता हूँ किताबों में लिखा रहता है यह energy conservation है लेकिन वास्तों में यह energy conservation नहीं है यह liquid की work energy theorem में कैसे आती है क्या होता है यह मैं आपको समझाने जा रहा हूँ सबोस करिए कोई pipe है तोड़ा सब्सक्राइब ऐसा बनाओंगा जो आसानी से समझाए जा सके और इसके अंदर यहां से liquid इंटर कर रहा है जहां से इंटर कर रहा है उसका cross sectional area A1 है velocity V1 है यहां से liquid निकल रहा है इसका cross sectional area A2 है और velocity V2 है ठीक है और ground level जो भी ground है उस ground level से इसकी जो height है वो H1 है और इसकी जो height है वो H2 है ठीक है यहां से जो liquid इंटर कर रहा है उसकी velocity V1 है यहां से जो निकल रहा है उसकी velocity V2 है इसकी height H1 है और इस वाले part की height H2 है और इसमें यहां पर जो pressure है इस जगह बेए प्रिशर हर जगह सेम तो होगा नहीं, तो यहाँ पर जो प्रिशर है, वो माल लिया कि P1 है, और यहाँ पर जो प्रिशर है, वो P2 ही, इस जगह पे, मतलब यहाँ की सारी चीज़े 2 से दिखाई गई है, यहाँ की सारी चीज़े 1 से दिखाई गई है, तो Bernoulli की थेयरम जो है, पहले मैं theorem लिखता हूँ फिर उसका प्रूब बताता हूँ बर्नॉली की theorem जो है वह यह कहते है कि P1 प्लस हाफ रो V1 स्क्वेर प्लस रो जी हच वर इस इक्वल टू P2 प्लस हाफ रो V2 स्क्वेर प्लस रो जी हच टू यह बर्नॉली स्क्वेरम है यानि फ्लो में अगर स्ट्रीम लाइन फ्लो आ रहा है तो फ्लो में P प्लस हाफ रो भी स्क्वेर प्लस रो जी हच इसे कॉंस्टन P1 प्लस हाफ रो इवन स्क्वेर प्लस रो जी हच वन इस इक्वल टू प्लस हाफ रो इवन स्क्वेर प्लस रो जी एस टू इस टू इस अब इस थेयरम को हम लोग प्रूब करने जा रहे हैं प्रूब करने जा रहे हैं तो जैसे माल वह यहां से जो लिक्विड इंटर करना है बहुत छोटा सा अगर मैं टाइम इंटर्वल लूँ तो उस छोटे से टाइम इंटर्वल में जो liquid inter करेगा उसकी distance होगी V1 into dt उसका volume होगा A1 V1 dt और density से multiply कर देंगे तो जो mass inter कर रहा है वो rho A1 V1 dt के पराबर होगा फिर से देखलें चोटा सा time dt लिया मैंने उस dt time में जो distance travel करेगा V1 dt होगा क्रॉस-sectional area से multiply करेंगे तो volume हो जाएगा देंस्टी से multiply करेंगे तो mass हो जाएगा जितना mass यहां से enter करेगा उतना ही mass यहां से निकल रहा होगा तो इसी DM को हम लोग क्या बोल सकते हैं V2 dt इंटू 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 रो इसी DM को मैंसे ही बोल सकते हैं अब इसमें क्या है कि मैं इतने पाई से यहां तक हम रिकविड तक असका mass यहां से हुगा है तो यह जो जो दीएम यहां से इंटर किया और जो यहां से दीम निकल निकला उसके लिए मैं वरक नजी थरम लगाने जा रहा हूं तो अगर मैं उसके लिए वरक नजी थरम लगाऊंगा उस DM के लिए तो यहां से यहां तक अपने पास आजाएगा K final यानी half of the DM into V2 square minus K initial half of the DM into V1 square K final minus K वरक नजी थरम क्या होती? K final minus K initial और W all में एक तो इसके उपर gravity का बर्खोगा gravity का बर्खोगा minus of DM into G into H2 minus H1 DM मास यहां से उटके यहां जा रहा है और यहां से यहां तक कि जो हाइट हो H2 minus H1 है चूंकि मास उपर जा रहा है और gravity नीचे लग रहे ही तो उसका बर्ख निगेटिवाएगा तो जाएगा minus of DM into G into H2 minus H1 plus और देखे प्रेशर फोर्स यहां पर बर्ख कर रहा है देखे प्रेशर जो फोर्स लग रहा होगा वह लग रहा होगा वह लग रहा होगा P1 into A1 और उसके वाज़े से जो displacement हो रहा हो रहा है तो यहां पर जो प्रेशर फोर्स का वर्क आ रहा होगा प्रिशर का जो वर्क आ रहा होगा वो आ रहा होगा P1 A1 V1 DT यह प्रिशर का वर्क आ रहा होगा और यहां पर देखें यहां पर जो प्रिशर का लग रहा होगा और यहां पर जो प्रिशर का लग रहा होगा वो इधर लग रहा होगा लेकिन displacement इधर है तो यहां पर जो प्रि V2 square minus V1 square into DM is equal to minus of DM into G into H2 minus H1 plus अब जड़ा धान से देखेगा A1 V1 DT A1 V1 DT को मैं लिख सकता हूँ DM by rho और A2 V2 DT को भी मैं लिख सकता हूँ DM by rho ठीक है तो अब यह जो A1 V1 DT इसको मैं DM by rho लिखूँगा तो यह जाएगा P1 into DM by rho minus P2 into DM यह होगया अब उसके पाद DM से DM से DM cancel out हो जाएगे सारे और जब सारे के सारे DM cancel out हो जाएगे और मैं पूरे को रो से multiply कर दूँगा तो यह हो जाएगा half rho V2 square minus half rho V1 square is equal to सारे DM cancel होई चुके हैं यह जाएगा minus rho G minus rho G H2 plus rho G H1 plus P1 minus P2 अब मैं वन वाल एक तरफ सारे कर लेता हूँ 2 वाल एक तरफ कर लेता हूँ तो यह पर बर्नॉलिगी थरम प्रूब होगे तो यह बोलना के वार किताबों में लिखा रहता है बहुत सारे किताबों में इसा सही नहीं है इस एक्जामपल ओफ एनरजी थरम जब हम लिक्विट के लिए वरक एनरजी थरम लगाते हैं तो वह वरक एनरजी थरम जो है वह इस फॉर्मिट में भूले का थरम थी ठीक है प्लस हाफ रोवी स्क्वार फ्लस रोजी है चीज कॉंस्टेंट चाहे इसको आप ऐसे बोल सकते हैं अब इसमें क्या है कि इस चीज को बोलने का एक तरीका है बोलने का तरीका क्या है जैसे मालें यह kinetic energy जो होती है वो होती हाफ mv square यह kinetic energy है अगर मैं इसको volume से डिवाइड कर दू तो mass upon volume क्या हो जाएगा density तो क्या हो जाएगा half rho v square तो इस half rho v square को मैं बोल सकता हूँ kinetic energy per unit volume यह half rho v square जो है यह kinetic energy per unit volume है potential energy mgh h होती है volume से डिवाइड कर दू mass upon volume density हो जाएगी तो इसको मैं बोल सकता हूँ potential energy per unit volume और यह कोई energy नहीं होती लेकिन mail मिलाने के लिए मतब एक जैसा दिखे तो किताबों में ऐसा लिख देता है कि kinetic energy per unit volume potential energy per unit volume और pressure energy per unit volume का जोड constant होता है जबकि pressure energy कैसी जैसी कोई चीज नहीं होती है वो पस एक समझाने के लिए कि जैसा बच्चे को याद सा हो जाए तो इसलिए बोल देता है कि kinetic energy per unit volume potential energy per unit volume और pressure energy per unit volume जो होता है इसका sum constant होता है तो बर्नौली इस तरम को बोलने का एक ये भी तरीका है तो मैं लिख देता हूँ sum of kinetic energy per unit volume sum of kinetic energy per unit volume potential energy potential energy per unit volume sum of kinetic energy per unit volume potential energy per unit volume and pressure energy per unit volume pressure energy per unit volume is a constant volume is a constant sum of kinetic energy per unit volume potential energy per unit volume and pressure energy per unit volume is a constant ठीक है ये बर्नौली की तरम है और ये जो बर्नौली की तरम होती है इसके रियल लाइब बहुत सारे अप्लिकेशन होते हैं अस्वी जिंदिगी भी बहुत सारे अप्लिकेशन होते हैं तो कुछ इसके रियल लाइब आप्लिकेशन में आपको बदाता हूँ बर्नौली स्थिरूम के जो एरो प्लेइन की डिजाइनिंग होती है मतलब एर भी एक फ्लूड है ठीक है एर भी एक फ्लूड है और एर के लिए भी हम लोग अप्रॉक्सिमेटली बर्नौली स्थिरूम लगा देते हैं तो एर के लिए या लिक्विड के लिए दोनों के लिए बर्नौली स्थिरूम लगाते हैं लोग जो एरो प्लेइन की डिजाइनिंग होती है पूरा का पूरा बर्नौली स्थिरूम के ब्लेजड होती है तो इसी थेयोरम के basis पर उसकी डिजाइनिंग की जाती है जैसे एक situation में आपको बताता हूँ तो इसलिए बच्चे का accident नहीं लेकिन सच में खीशती है उसका logic क्या है उसका logic यह कि जैसे मालीजे मैं खड़ा हूँ ट्रेन मेरे सामने से गुजर गई अब मेरे सामने से ट्रेन गुजरी तो मेरे सामने की air की velocity बहुत जादा हो गई तो अब पी प्लस हाफ रो वी स्क्वेर प्लस रो जी एच कॉंस्टेंट होगा तो अगर एर की velocity ज्यादा हो गई तो प्रेशर क्या होगा अपने आप कम हो जाएगा तो जब सामने से जैसे ट्रेन गुजरेगी मेरे सामने प्रेशर कम हो गया अब पीछे प्रेशर लगब पीटू माइनस पीवन लगेगा तो वो हलका भुलका माली जाब थोड़ा साथ ऐसे हुए बाकि उसकाम उसने कर दिया तो गिर जाएगा तो इस वज़े से यह सच में अपनी तरफ खीशती और इसको आप लेट फॉर्म पे तो नहीं लेकिन रेलवे क्रॉसिंग यहां होती वहां पर खड़े हो कि देखो जो प्रेंज आती है न तो आसपास जो बहुत सारा ऐसे पन्नी वन्नी कागज वागज उर्ण के अंदर की दरफ भागते हैं इसको नोटिस कर सकते हैं ठीक है तो वह इसी वज़े से होता है बर्नौली थिर्म का एप्लिकेशन है उसके अलाव भी पर के चलते हैं ऊसका ब스크 कर देंगे लिकल्स के यूजगान के उसकी मतिकर तो यहां जोए रोगी उसकी बिलास्όσंटि जाएगी लाश्की बीमी प्लस अमेगार जाहिए ज्यादा हो जाएगी यहां j gal 12D तो जो बैटस्ट में रहां जहां गिरनी होगी तो अगर यहां पर प्रेशर कम है तो बीट हो जाएगा तो जहां इसे घूमा गे आय। गरने के पहले तो उस वजह से वह बैट्समेंट बीट हो जाता है तो यह बहुत सारे अप्लिकेशन होते हैं एक अप्लिकेशन होता है जैसे सुना होगा जब आधी दूफान आते हैं ना तो जो गरीभ होता है उसकी जूपडी उड़ जाती है इसमें वी बरनाली की थेर्म का कांत्रिविशन होता है ठीक है तो इसमें जैसे आधी दूफान आई आधी आई तो यह हवा बहुत तेजी से बह रही होगी तो जो गरीब होगा अभी होगा जो भी होगा गरीब आदमी होगा वह अपनी जोबड़ी का दर्वाजा रवाजा सब्बंद करके अंदर चुपचा बैठा होगा है कि किसी तरह आधी चली जाए तो अब क्या होगा कि भी आधी आएगी तो बाहर की जो एर है उसकी वेलोसिटी जो है बहुत अधिक हो जाएगी तो प्रेशर कम हो गया अंदर जो है वो बंदोन करके रखा हुआ है तो अंदर जो प्रेशर है वो ज्यादा हो गया है और अंदर तो उसको एक हल्का से लिफ्ट मिल जाएगा बा और लेके हवा उड़ जाएगी करल में अच्छा यह तो चल एक बात हो गई और एक दम रिल लाइफ में जो इस्तेमाल होता है एरोप्लेन यह था एरोप्लेन उसका उटी जो होता है कैसे बैलेंस होता है वह उड़ेगा इतना भारी यह लोगे वन होता है उसका जो बैंसिंग होती है इसमें क्या होता है कि वेलाशिटी बहुत कम हो जाए बहुत अधिक हो जाएंगी तो उपर प्रेशर बहुत कम हो जाएगा जैसे ऐसे आ रहे हैं कुछ ऐसे जाएगी कुछ इस तरह से जाएगी तो डिजाइनिंग का पार्ट होता है कि जो एर होती उसको इस तरह से रोपते हैं कि ऊपर बहुत तेजी से निकले तो बहुत तेजी से जब जाती है उपर की तरह तो वेलासिटी बहुत अधिक होगी तो मैं आपको एप्लेकेशन मिलेंगे जहां बर्नोली की तियोंगा इसे बारेंट इंस वह था इसा नोilly सो सब्सक्राइब हुए पर आपको एपलीकेशन मिलेंगे जहां बर्नोली की सब्सक्राइब वालूगा